गोहाना के सैनीपुरा के पास हुई एक दूध वाले की हत्या के मामले में पुलिस ने जो है तत्परता दिखाते हुए कुछ ही घंटों में जो है आरोपी को गिरफ्तार किया है। मेरे साथ इसमें मौजूद हैं गोहाना के डी डीसीपी। बात करते हैं सर, सबसे पहले तो एक बड़ी कामयाबी मिली है, कुछ ही घंटों में जो है आरोपी को गिरफ्तार किया, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, हमारे जो सीआईए, जैसे हमें इतला मिली, हमारे एसएचओ सदर, सीआईए टीम, मैं खुद और डीसीपी क्राइम उधर से सोनीपत से चले, उनकी टीमें भी चली और सारे सोनीपत में नाकाबंदी करके तत्परता से सारी पुलिस ने बहुत अच्छे से नाकाबंदी की, जिससे एक प्रेशर मेंटेन हुआ और हमारी CIA team Gohana inspector Virendra Singh की जो टीम है, उन्होंने बहुत बेहतरीन काम करते हुए दो आरोपियों को गामड़ी से पकड़ा है। एक इनकी पूछताछ में जो तीसरा आरोपी है लोकेश, जो गांव थुराना का रहने वाला है, उसको उसके गांव से ही काबू किया है। तीन लोग अरेस्ट हो चुके हैं। एफआईआर में नौ दस लोगों को नामजद किया गया है और मृतक के बेटे के द्वारा। ये मामला आपसी रंजिश का है। 2020 में जो है, जो अब देवेंद्र जिस जो इसमें मेन आरोपी है, उसके भाई का जो है रविंद्र नाम था उसका, उसका मर्डर किया था अंकुश और एक आशी लड़के ने। तो उसी को रंजिश को रखते हुए आज ये इस वारदात को अंजाम दिया है। तीन आरोपी गिरफ्त में आ चुके हैं, बाकी जल्द ही हम इनको काबू कर लेंगे।
सर, ये जो पूरा मामला है, ये जो मरने वाला का बेटा है, तो इसने मर्डर किया था इसमें
मरने वाले के बेटे ने, हाँ, और एक उसके साथी ने,
2020 में, तो जो आज मर्डर हुआ है तो उसी को लेकर, तो सर कौन कौन आरोपी हैं इसमें?
उसी रंजिश को रखते हुए।
दो और
इसमें देवेंद्र जो मेन आरोपी है और बाकी तीन हमने अरेस्ट कर ही लिए हैं। लोकेश है, करमवीर है और एक आर्यन है, ये तीन अरेस्ट हो गए। बाकियों को भी जल्दी अरेस्ट करेंगे।
तो देवेंद्र फरार है सर, तो टोटल इसमें आठ नौ नाम है।
देवेंद्र अभी फरार है। नामजद आठ से नौ लोगों को किया गया है एफआईआर में मृतक के बेटे के द्वारा, लेकिन अभी तक हमारी जो प्रारंभिक जांच है, एफआईआर में जो मृतक के बेटे ने एफआईआर दर्ज कराई है उसमें नौ से दस लोगों को नामजद किया है, लेकिन हमारी जो प्रारंभिक जांच है उसमें पांच लोगों की संलिप्तता मिली है, जिनमें से हम तीन लोगों को गिरफ्तार कर चुके हैं।
कितने बताया जा रहा है?
दो को भी हम जल्दी गिरफ्तार कर लेंगे और जो बाकी लोगों के नाम लिखाए गए हैं उससे जब मेन एक्यूज हमारे उसमें आ जाएगा तो वो सारी चीज़ का हम फिर बाद में खुलासा करेंगे।
तो कोई वेपन भी इनसे बरामद हुआ है?
वेपन आप एक पिस्तौल 315 बोर और दो जिंदा राउंड हमने अभी इनसे रिकवर किया है।
तो कब इनको पेश किया जाएगा?
कल अदालत में पेश किया जाएगा, रिमांड लेंगे ताकि और गहराई से इसकी जांच हो सके।
तो आज सैनीपुरा गांव के पास हुए जो सामड़ी गांव के रहने वाले थे पचास वर्षीय जोगेंद्र की हत्या मामले में पुलिस ने चार से पाँच घंटे में ही तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है और मामले का खुलासा करने का काम किया। पुलिस का कहना है कि इन तीनों आरोपियों को कल जो है अदालत में पेश कर रिमांड पर लेंगे ताकि पूरे मामले का खुलासा जो है वो किया जा सके। पंजाब केसरी के लिए गोहाना से सुनील जिंदल।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।